जय हिंद दोस्तों, आज हम समझेंगे DOT metrix printer के बारे में। DOT metrix printer क्या होता है और ये कैसे काम करता है। डॉट मैट्रिक का मतलब होता है एक ऐसा printer जो डॉट के द्वारा प्रिंट करता है, यानी कि रिबन printer भी बोलते हैं इसी के, इस printer को। एक ऐसा printer जिसके ऊपर रिबन वाली प्रोसेस होती है, एक रिबन होकर के निकलती है जहां उसके हेड के द्वारा, और वहां से वो प्रिंट करता है। ऐसे printer को हम DOT metrix printer कहते हैं। अब इसको हम डायग्राम के द्वारा समझेंगे तो अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। यहाँ पर ये इस टाइप का आपका printer है, ठीक है। यहाँ पर लगा है आपका हेड, है ना, और यहाँ से इसकी पूरी बॉडी है। यहाँ पर एक रिबन लगा रहता है, ये रिबन का स्टोर यहाँ रहता है और ये इसमें से होके निकलता है रिबन, ठीक है। यहाँ से इस टाइप से एक रिबन घूमता रहता है, इसके अंदर से एक रिबन रहता है उसके अंदर। ऐसा printer जो रिबन के द्वारा प्रिंट करता हो, जिसे डॉट द्वारा इंक printing होती हो, उसे हम DOT metrix printer कहते हैं। ये डायग्राम के द्वारा आप समझ सकते हो। ऐसा printer यहाँ से हमारा जो है paper आउट होता है, यानी कि इन होता है, यहाँ उसका paper आउट होता है, ठीक है। यहाँ से उसकी ये जैसे paper अंदर आता है, यहाँ पर आपका उसका हेड लगा रहता है। हेड उसके ऊपर डॉट के द्वारा ऐसे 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 उसकी प्रिंटिंग करता है, इसे बोलते हैं DOT metrix printer, ठीक है। आगे चलते हैं हम अगला printer के बाद। daisy wheel printer क्या होता है? daisy wheel printer एक ऐसा printer जिसके द्वारा ऑफलाइन प्रिंटिंग की प्रोसेस होती है। अभी ऑफलाइन प्रिंटिंग क्या होता है? आपने कभी टाइपराइटर देखा? आपने नाम अलग है उसका, daisy wheel दिया है, बट उसको टाइपराइटर का जैसे एक टाइपराइटर रहता ना, जो तहसील या कोई गवर्नमेंट कार्यालय में जहाँ पर बैठे रहते हैं, टाइप करते हैं और उसी को ऐसे हेड को मूव करके उसमें प्रिंट होता है। उसके अंदर एक बड़ा सा एक वो गोल जैसा एक वो लगा रहता है, उसका हेड लगा रहता है। यहाँ से प्रिंट किया और ऐसे ऐसे हमें भी दिखता है, वो एक फूल की तरह उसका डायग्राम बना हुआ रहता है। ऐसे printer को, एक ऐसा printer जो एक फूल के आकार में उसका हेड होता है और वो प्रिंटिंग ऑफलाइन इंसेट में प्रिंट करता है, ऐसे printer को हम daisy wheel printer कहते हैं, जो अधिकतर गवर्नमेंट कार्यालय में अधिकतर यूज़ होता है, जिन्हें हम टाइपराइटर भी कह सकते हैं। ऐसे printer को हम अब उस पर समझते हैं, डायग्राम के द्वारा इसे समझते हैं। यहाँ पर एक उसमें इस टाइप का एक वो रहता है, एक फुल टाइप का उसका हेड होता है, ठीक है। यहाँ पर उसका एक रोलर लगा रहता है जिसे टाइपराइटर द्वारा उसे बार-बार आगे पीछे किया जाता है, ठीक है। यहाँ पर सारे उसकी ये कीबोर्ड होता है, यहाँ से वो टाइप करता है, यहाँ पर उसकी सारी इंक की प्रिंटिंग होती है, यानी यहाँ से उस पर इंक प्रेसिंग होती है। एक प्लेटिन के द्वारा प्रेस करते हैं उसे, एक की दबाया है तो प्लेटिन के द्वारा उस पर प्रेस होता है और वही प्रेस होने के बाद वो प्रिंट करता है अंदर जा करके। तो ये ऑफलाइन ऑफसेट प्रिंटिंग जिसे बोल सकते हैं, ऑफलाइन होता है काम, इसमें कोई सिस्टम से कनेक्ट नहीं होता है। ऐसे printer को daisy wheel printer कहा जाता है। inkjet printer क्या होता है? inkjet printer एक ऐसा printer जिसमें इंक की बूंदें उसके ऊपर प्रिंट, हेड के ऊपर प्रिंट होने से उसकी छपाई होती है, ऐसे printer को हम inkjet printer कहते हैं। ऐसा printer जिसमें इंक नली के द्वारा हेड तक आता है, उसके बाद हेड के ऊपर से जो इंक रहती है वो छपाई के द्वारा, बूंदों के द्वारा उसको छपाई होती है, ठीक है। इसका हम डायग्राम के द्वारा समझते हैं। यहाँ पर समझते हैं, यह हो गया आपका printer, यहाँ पर हेड लगा है आपका, ठीक है। ये हेड आपका बार-बार यहाँ से यहाँ तक ऐसे ऐसे मूव करेगा। यहाँ पर लगी है इंक की वो, इन सबसे वो कनेक्ट रहता है। ऐसी ये नलियाँ रहती है जहाँ से इंक टैंक से, ये टैंक होता है यहाँ पे टैंक, यहाँ से इस हेड के अंदर उसमें इंक आता है और यहाँ से इसकी छपाई होती है। यहाँ से आपका printer जो है paper, यहाँ से आपका paper इनपुट होता है, इनपुट paper, paper, और यहाँ पर बाहर आउट, आउट paper. एक ऐसा printer जो बूंदों के द्वारा, यानी कि जो प्रिंट रहता है नॉन, जिसे बोलते हैं नोजल printer, एक ऐसा printer जिसमें नोजल लगा हो, उस नोजल के ऊपर इंक आती है और उस इंक से प्रिंटिंग होती है paper के ऊपर। ऐसा printer जिसमें नोज़ल के द्वारा प्रिंटिंग किया जाता है, ऐसे printer को हम inkjet printer कहते हैं। इस printer का उपयोग काफ़ी समय से चल रहा है और ये इजी फॉर्मेट में रहता है, बट इसमें एक कंडीशन रहती है कि अगर इस printer को खुले टाइम तक छोड़ दिया जाए, कुछ समय तक अगर इसे यूज़ नहीं करते हैं तो ये इसकी इंक सूख जाती है, इसका नोज़ल जो है डैमेज हो जाता है और वह ख़राब हो जाता है। इसलिए इस printer का ज़्यादातर यूज़ होना उसमें laser printer होता है, यानी कि लेज़र के द्वारा प्रिंटिंग की जाने वाले printer को हम laser printer कहते हैं। इसमें 600 से 600 तक का रेजोल्यूशन होता है, 1200 से 1200 तक का रेजोल्यूशन होता है। इसमें इंक और प्रिंटिंग दोनों की बहुत ही अच्छी प्रिंटिंग आती है, यानी कि क्वालिटी बहुत अच्छी आती है। इसके बाद में टोनर क्या काम करता है, उसके ऊपर लाइट डालता है और लाइट का पे मशीन के अंदर उसकी बीम लगी रहती है, बीम के ऊपर लाइट पड़ती है, लाइट पड़ने से उसके ऊपर प्रिंटिंग चालू हो जाती है। इसी प्रकार से इसको हम एक डायग्राम के द्वारा समझते हैं। ये हो गया आपका, ये हो गया आपका printer. इस printer के अंदर ऐसा एक टोनर लगा हुआ रहता अंदर ही। यहाँ पर printer की ऐसी क्वालिटी रहती है, उसके ऊपर ये printer द्वारा बीम के द्वारा यहाँ से लाइटिंग पड़ती है, उस लाइटिंग के द्वारा यहाँ पर आपका प्रिंटिंग स्टार्ट होता है।